हेलो नमस्कार, वेलकम सभी का हमारे Vacancy Era Education में स्वागत है। तो कैसे हो दोस्तों आप लोग? आज हम काफ़ी अच्छी अपडेट आपको देने वाले हैं, खासकर उन स्टूडेंटों के लिए जिनके पास आईटीआई है। जी हाँ दोस्तों, देखिएगा DRDO की भर्ती के अकॉर्डिंग एक और न्यू वैकेंसी अपडेट हुई है। काफ़ी अच्छी पोस्ट हैं इसमें, आप लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए आपके लिए बहुत कम टाइम बचा है, क्योंकि दोस्तों इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन है जो कल 26 सितंबर को पब्लिक ही हो चुका था। इसके बाद ही आप आवेदन कर सकते हैं, यानी कि अभी आज से ही इसमें अप्लाई करना शुरू कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे जानकारी दूंगा इसके ऑफिशियली नोटिफिकेशन के ऊपर, फिर हम लेके चलेंगे इसके फॉर्म कैसे फिलअप करना होगा। जी हाँ दोस्तों, दोनों कंडीशन में क्लियर करवाऊंगा, इसीलिए आपसे कहता हूँ दोस्तों प्लीज़ अंत तक बने रहिएगा, मैं सारी जानकारी आपको देने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस अपडेट को। जिन्होंने अभी तक भी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जो नए स्टूडेंट है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। साथ ही हम बात करें जो स्टूडेंट पुराने हैं और अभी तक भी लाइक नहीं किया तो प्लीज़ एक बार लाइक से ज़रूर चैनल को ज़रूर, वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और अच्छा लगे तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब मैं बात कर रहा हूँ DRDO रिसर्च के ऊपर। यहाँ पे दोस्तों ट्रेड अप्रेंटिस की थोड़ी सी अपडेट मिली हुई है, जिसमें अगर आप अप्रेंटिस करना चाहते हैं तो दोस्तों सबसे बेहतरीन जगह है आप लोगों के लिए गवर्नमेंट संस्था। यानी कि मेरा कहना यही है कि अगर आप अप्रेंटिस करते हैं तो DRDO, रेलवे और को कोयला विभाग ऐसी संस्थाओं में आप इसमें अप्रेंटिस कर सकते हैं। आपके लिए सबसे बेहतरीन जगह है अगर आप एक स्टूडेंट हैं और governmentjob की तैयारी कर रहे हैं और उससे पहले आप अप्रेंटिस करना चाहते हैं तो दोस्तों आप इसमें ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये है इसकी ज़रा सी अपडेट। मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन, तो ये इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन है जिसमें ट्रेडों का विवरण दिया हुआ है। रिसर्च सेंटर इमार्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे आरसीआई के अकॉर्डिंग वैकेंसी निकली हुई है। रिलेटिव DRDO होगा। इसमें संस्था बताई जाए तो दोस्तों हैदराबाद में आपको जॉब लोकेशन दी जाएगी। इमरजेंसी ट्रेड अप्रेंटिस की बात हो रही है। रिसर्च सेंटर इमार्स जिसके अंदर आप आवेदन करेंगे। आवेदन करने के लिए DRDO की ऑफिशियली वेबसाइट से जाके आवेदन कर सकते हैं या फिर डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट अप्रेंटिस पे जाके आप आवेदन कर सकते हैं। मैं आपको पूरी जानकारी इसकी देने वाला हूं, आप बने रहिएगा अंत तक। यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेसर की बात की जाए तो दोस्तों मेरिट लिस्ट या रिटन टेस्ट, टेस्ट या इंटरव्यू के अनुसार आपको जो मिलने वाली है अप्रेंटिस के लिए। यहाँ पे देखिएगा सबसे पहले आईटीआई फीडर से स्टूडेंट हैं तो 25 पोस्टें दी हुई है। आईटीआई इलेक्ट्रिकल्स मैकेनिकल की पोस्टें हैं तो 20 वैकेंसी अपडेट हुई है इसमें। इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल्स की बात की जाए तो दोस्तों 15 पोस्टें दी हुई है। कंप्यूटर ऑपरेटर की बात की जाए तो 10 पोस्टें दी हुई है। ट्यूनर की 10 पोस्टें हैं, मैकेनिकल की 5 है, जबकि वेल्डर वाले स्टूडेंटों की 5 पोस्टें दी हुई है। यहाँ पे सैलरी की बात करें तो सात, साढ़े सात से साढ़े आठ तक यहाँ पे सैलरी प्राप्त होगी आपको पर मंथ के रूप में। और साथ ही आपको यहाँ पे अगर आपके DRDO संस्था द्वारा गवर्नमेंट का कोई रिलेटिव नोटिफिकेशन जारी होता है, सबसे पहले आप अप्रेंटिस वाले स्टूडेंटों की डिमांड होने वाली है। आगे हम बात करें इसमें एप्लीकेशन, किसी प्रकार का कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं देना होगा। साथ ही आपको बता दें online payment, sorry online form जमा करवाना होगा। कैसे करवाना होगा ये मैं आपको जानकारी दूंगा। यहाँ पे देखिएगा आवेदन की अंतिम तारीख, यहाँ पे 10 दिन का टाइम दिया हुआ है और एडवर्टाइजमेंट जो पब्लिक की फॉर एडवर्टाइजमेंट है उसको जारी होने के बाद 10 दिन का टाइम मिलेगा। यानी कि दोस्तों आज से और अभी से आपके पास सिर्फ 9 दिन का टाइम है। अगर 9 दिन में आप इसमें आवेदन कर सकते हैं तो कर दीजिएगा जल्दी। भारत का कोई भी स्टूडेंट हो, ऑल इंडियन है, अगर आप अप्रेंटिस करना चाहते हैं तो। आई होप कि ये आपके समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी आपको डाउट हो तो हमें कमेंट में लिखिएगा, हम आपको ज़रूर इसकी मदद करेंगे। अब मैं लेके चलूँ इस पे आवेदन कैसे करना होगा, क्योंकि दोस्तों ज़्यादातर सवालों स्टूडेंटों का सवाल होता है कि हमें फॉर्म कैसे फिलअप करना है। मैं यहाँ पे आपको ज़रा से अपडेट ये दूंगा कि आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना होगा। अगर आपने इसमें पहले कभी रजिस्ट्रेशन किया है तो आप अच्छी बात है, क्योंकि आपको इसमें लॉगिन ही करना होगा। फिर अगर आपने पहली बार रजिस्ट्रेशन करना है तो आपको वो करना ज़रूरी होगा। यहाँ पर देखिएगा हम बात कर रहे हैं अप्रेंटिसशिप्स, जिसका ऑफिशियली लिंक यहाँ पे दिया हुआ है। इसकी ऑफिशियली वेबसाइट का लिंक आपको नीचे यूट्यूब के बॉक्स में या फिर हमारे Facebook Group को ज्वाइन करें, वहाँ से भी प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पे देखिएगा जो भी अभी लेटेस्ट अप्रेंटिस के लिए वैकेंसी अपडेट हुई है उनके लिए यहाँ पे सब अवेलेबल होगा। Reverse apprentice, BTC apprentice, central administrator training express non, यहाँ पे रेलवे स्टूडेंटों के लिए भी डिमांड है। यहाँ पे भील डिपार्टमेंट के लिए, सिल्क डिपार्टमेंट के लिए, सब के लिए यहाँ पे अलग अलग अप्रेंटिस होगी। तो दोस्तों ये है इसकी विवरणी। आगे हम बात करें आवेदन के लिए, क्योंकि सबसे बड़ा सवाल होता है स्टूडेंटों के मनों में कि हम आवेदन कैसे करेंगे। नोटिफिकेशन लिस्ट यहाँ पे देख सकते हैं। नोटिफिकेशन के लिए आपको जो इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन प्राप्त करना है तो आप यहाँ पे उसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन का लिंक प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पे देखिएगा अप्लाई का ऑप्शन दिया हुआ है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई पे क्लिक करते आपके सामने एक न्यू नेक्स्ट पेज ओपन होगा, जिस कंपनी से रिलेटिव आप इसमें अप्लाई करेंगे वो यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं दोस्तों, जैसे कि यहाँ पे फीडर्स ट्रेड है, मैन्युफैक्चर वाली ट्रेड हैं, कि जो यहाँ पे अलग-अलग संस्था है उनका यहाँ पे विवरण दिया हुआ है। अगर आप एक डीजल मैकेनिकल वाले स्टूडेंट है तो डीजल मैकेनिकल के देखिएगा। अब उस नोटिफिकेशन में कौन सी कौन सी ट्रेडें थी आपको वो देखनी होगी, क्योंकि दोस्तों सबसे पहले अगर आपके पास वो ट्रेड का नाम नहीं होगा तो आप इसमें आवेदन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा अलग प्रोसेसर है, अलग प्रोसेसर के अकॉर्डिंग आप इसमें आवेदन कर पाएंगे लिए। तो यहाँ पर अगर आप एक डीजल मैकेनिकल के स्टूडेंट हैं यानी कि मैकेनिकल के स्टूडेंट है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं। अप्लाई ऑफ ऑपरेटर पोस्ट संख्या यहाँ पे दी हुई है छः पोस्टें हैं। कंपनी एक है अभी फ़िलहाल जिसमें आप लोगों के लिए आईटीआई की डिमांड हुई है। यहाँ पे सारी विवरण जो अभी सारी वैकेंसियाँ हैं उसका यहाँ पे विवरण दिया हुआ है। आप किस के लिए बात कर रहे हैं अपन, तो अपन बात कर रहे हैं DRDO के लिए, तो यहाँ पे DRDO के लिए आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये इसकी विवरण है, ज़रा सी जानकारी है। अगर आपको फिर भी इसमें डाउट लगता है या फिर समस्या हो किसी प्रकार की तो आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं। और इसमें आवेदन करने की बात की जाए तो दोस्तों आवेदन आपको यहीं से करना होगा। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना होगा। अगर आप एक स्टूडेंट हैं रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर सकते हैं तो रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे कर, कर दीजिएगा या फिर लॉगिन पे क्लिक कर दीजिएगा। ये देख रहे हैं यहाँ पे आपको यहाँ से न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना होगा, फिर इसके अकॉर्डिंग आप इसमें फॉर्म को जमा करवा पाएंगे। तो दोस्तों रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको अपने पास मोबाइल या लैपटॉप होना ज़रूरी है, उसके अकॉर्डिंग ही आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे, अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन न्यू के अकॉर्डिंग यहाँ पे देखिएगा आपका नेम, रजिस्ट्रेशन आईडी नंबर वगैरह जो भी है सारा विवरण यहाँ पे दिया हुआ है, इसके अकॉर्डिंग ही आप इसमें जमा करवा पाएंगे। तो दोस्तों ये थी इसकी विवरणी। आपको कैसी लगी ये अपडेट? अगर अच्छी लगी तो दोस्तों एक बार लाइक कर दीजिएगा। इसीलिए मैं आपको ज़रूर बता रहा था क्योंकि दोस्तों कम समय के लिए वैकेंसी है, अपडेट है। अगर आप इसमें अप्रेंटिस करना चाहते हैं तो जल्दी कीजिए अप्लाई। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।